अगर आप एक डॉग लवर है तो सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूले हेलो दोस्तो दे अल्टिमेट चैनल में आपका स्वागत है हमारे डॉग वर्सिस डॉग की सीरीज में आज हम बात करेंगे डालमेशन वर्सिस लैब्रडॉर के बारे में दोस्तो लैब्रडॉर एक मीडियम साइज की डॉग ब्रीड है और इनका ओरिजिन कैनेडा के एक छोटे से टाउन लैब्रडॉर से है इन्हें आज रिट्रीवर डॉग ब्रीड किया गया था ताकि ये लोगों को और हंटर्स को हेल्प कर सके लैब्रडॉर पूरे वर्ड म में वन आफ दा मोस्ट पॉपुलेट डॉग ब्रीड है डालमेशियन भी मीडियम साइज की डॉग ब्रीड है और ये कहा जाता है कि इनका ओरिजिन क्रोईशिया के एक रिजिन डालमेशिया से है डालमेशियन को कुछ सेंचुरीज पहले as a carriage dog यूज किया जाता था ये दोस्तो डालमेशियन और लेबरेडर दोनों बहुत ही अच्छे family dogs होते हैं ये first time owner के लिए भी बहुत ही अच्छे होते हैं और छोटे बच्चों के साथ भी easily रह सकते हैं आपकी family चाहे कितनी भी बड़ी हो ये दोनों dog breed बड़ी से बड़ी families के साथ भी easily रह सकते हैं लेब के दोस्तो अब हम जानते हैं इनकी height के बारे में लावरेडर की average height males में 22 inches से लेके 24 inches तक होती है और females में 21 inches से लेके 23 inches तक होती है और अगर डालमेशियन की height की बात करे तो इनमें females की average height 20 inches से लेके 23 inches तक होती है और males की average height 21 inches से लेके 24 inches तक हो सकती है तो चली अब हम बात करते है इनके weight के बारे में Labrador में males का average weight 29 kg से लेके 36 kg तक होता है और females का average weight 25 kg से लेके 32 kg तक होता है लेकिन आज कल बहुत से लोग अपने Labrador को overfeed करते हैं और उनका weight इनके average weight से जादा होता है और अगर dalmishan की weight को देखे तो इनमें males का average weight 20 kg से लेके 32 kg तक होता है और females का average weight 17 kg से लेके 25 kg तक होता है तो देखा जाये तो dalmishan का weight कम होता है ऐसा इसलिए क्योंकि dalmishan की lean body होती है और इनके long legs होते हैं तो चलिए अब हम बात करते हैं इन दोनों dogs के adaptability के बारे में तो दोस्तों आप labrador और dalmishan दोनों को medium to large size के घर में रख सकते हैं इनको small size के घर में ना रखे खासकर की dalmishan को क्योंकि वो थोड़े energetic होते हैं और उन्हें बंद कमरों में और छोटे घरों में रहना बिलकुल पसंद नहीं होता दोस्तों labrador Indian weather condition में ठीक ठाक रह तो सकते हैं लेकिन ये ज़्यादा गरम और humid weather को नहीं जहल पाते इसलिए उस टाइम बहुत ज़्यादा बीमार भी पढ़ते हैं लेकिन dalmishan गरम और humid weather में भी easily रह सकते हैं और ज़्यादा जल्दी बीमार नहीं पढ़ते लेकिन इस बात का ध्यान रखे कि आप हमेशा अपने dalmishan को घर से बाहर गरमी में ना रखे अब हम बात करते हैं ट्रेनिंग और socialization के बारे में दोस्तों dalmishan और labrador अच्छे friendly dogs और social dogs तो होते हैं लेकिन अच्छा यही होगा कि आप बच्पन से इन्हें अच्छी तरीके से socialize करें आप इन्हें बच्पन यही बाहर के environment में लेकर जाए इन्हें आसपास की जगा दिखाए और दूसरे लोगों और दूसरे dog से मिलवाए training की बात करें तो labrador को आपको train करना जादा easy होगा क्योंकि labrador one of the most intelligent dog breed में से एक है और यह बहुत ही जंदी ओनर की बातों को मानना सीखते हैं आप अगर इन्हें बच्पन से ही train करेंगे तो जादा अच्छा रहेगा dalmishan को भी आप train कर सकते हैं लेकिन labrador को train करना जाद जादा easy होगा dalmishan भी अच्छी dog breed है और आप इन्हें labrador की तरह भी train कर सकते हैं लेकिन आपको थोड़ा patience रखना होगा अब हम जानते हैं इन दोनों dogs के energy level के बारे में दोस्तों labrador और dalmishan दोनों अच्छे खासा energetic dogs होते हैं लेकिन अगर आप labrador को जादा overfeed करेंगे त सारा दिन सोते रहना और अराम करना पसंद करते हैं अगर आप इनको healthy रखना चाते हैं तो इन्हें हर रोस कम से कम 40 मिर्ट तक physical exercise जरूर करवाए और अगर हो सके तो इन्हें हर रोस दिन में कम से कम 3 बार walk के लिए जरूर लेकर जाए दोस्तों इंडिया में labrador की average price 8-12,000 तक होती है और dalmation की average price 11-15,000 तक होती है तो दोस्तों यह था आज का हमारा एपिसोड dalmation vs labrador के बारे में और popular dog breed के बारे में जानने के लिए subscribe करे हमारे चानल को like करे, share करे और comment करे इस वीडियो पे, thank you